नमस्कार दोस्तों, मैं DeepaK KUMAR स्वागत करता हूं आपका UNIQUE STUDY CIRCLE by DeepaK KUMAR channel पे। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल न भूलें, जिससे कि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन दोस्तों आपको मिलता रहे। और दोस्तों अब तक की सभी वीडियो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर के देख सकते हैं, जो प्लेलिस्ट के सबसे पहले ही दोस्तों सेक्शन में आपको मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों आज की क्लास हम शुरू करेंगे। दोस्तों जैसे कि आप सब जानते हैं कि यहाँ पे हम R S Aggarwal Maths पढ़ रहे हैं और इसमें हमने जो सबसे पहला लेसन है जिसका नाम क्या है दोस्तों, संख्याओं पर संक्रियाएं जो है वो शुरू कर दिया है। और इसमें दोस्तों हमने पहली वीडियो है जो पहली क्लास है वो कर भी ली है और जिसमें हमने कुछ चीज़ें कुछ नियम जो हैं दोस्तों देखे थे यहाँ पे। तो दोस्तों इस लेसन में आने वाले कुछ और फॉर्मूले जो कि आपके सामने यहाँ पे लिखे हुए हैं, है ना दोस्तों, इनको भी हम यहाँ पे क्या करते हैं दोस्तों थोड़ा समझने का और सीखने का प्रयास करेंगे। और इसके अलावा दोस्तों इन पे जो कुछ क्वेश्चंस हैं उन्हें भी देखेंगे किस टाइप के इन पे क्वेश्चन यहाँ पे बन सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि वैसे तो आप ज़्यादातर फॉर्मूले से उम्मीद है दोस्तों परिचित ही है। और दोस्तों अगर आप चाहें तो एक बार वीडियो को रोक करके आप इनको सबको क्या कर सकते हैं, नोट कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों देखिए सबसे पहला फॉर्मूला जैसे कि आपको पता है, एक बार मैं सभी फॉर्मूले पर पढ़ दे रहा हूँ। दोस्तों यहाँ पे है ए प्लस बी का whole square, A square plus B square plus दो ए बी। इसके अलावा दोस्तों ए माइनस बी का whole square, A square plus B square minus के दो ए बी। इसके अलावा दोस्तों जो तीसरा और जो चौथा फॉर्मूला है, इन्हीं पहले और दो फॉर्मूलों को दोस्तों प्लस करके ये बनाया गया है। मैं इसको जरूर दिखाऊंगा आपको करके। इसी के द्वारा दोस्तों इन दोनों को ही घटा करके हमने ये फॉर्मूला बनाया है जो हमने क्वेश्चन फॉर्मूला नंबर चार पे लिखा है। इसके अलावा दोस्तों देखिए बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर फॉर्मूला जो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंटली जो सबसे ज़्यादा यूज होने वाला जो फॉर्मूला है दोस्तों वो यही है, A square minus B square, है ना। एक इसमें क्या होता है दोस्तों, ए प्लस बी और ए माइनस बी, एक बार किसी चीज़ को हम क्या कर देते हैं दोस्तों, दोस्तों जोड़ देते हैं और एक बार घटा देते हैं। दोस्तों इसके अलावा स्क्वायर में ही एक और फॉर्मूला जो तीन संख्याओं पर लगता है वो है A plus B plus C का whole square, A square plus B square plus C square plus दो बाहर ब्रैकेट के और यहाँ पे A B plus B C plus दोस्तों कितना सी, ये सारी चीज़ें आपकी दोस्तों यहाँ पे है। इसके अलावा दोस्तों अब तीन पावर की अगर मैं बात करूं तो पहला फॉर्मूला जो यहाँ पे लिखा है तीन पावर के लिए तो दोस्तों A plus B A plus B की होल पावर तीन बाहर, है ना, ए प्लस बी को ब्रैकेट में बंद किया और इसके बाहर पावर तीन लगाई। तो दोस्तों इसका जो फॉर्मूला है वो ए की तीन प्लस बी की तीन प्लस तीन ए बी ब्रैकेट में कितना दोस्तों ए प्लस बी है। और वहीं दोस्तों आठवें फॉर्मूले की बात करें तो बीच में माइनस है, है ना, ए माइनस बी की होल पावर तीन, ए की तीन माइनस बी की तीन माइनस तीन ए बी और ब्रैकेट में दोस्तों यहाँ कितना ए माइनस बी है। इसके अलावा दोस्तों देखिए ए की तीन प्लस बी की तीन, A plus B, A square plus B square minus A B. और दोस्तों इसके अलावा ए की तीन माइनस बी की तीन का जो फॉर्मूला है वह क्या है, A minus B, A square plus B square और प्लस दोस्तों क्या ए बी। और यहाँ पे दोस्तों ए की तीन प्लस बी की तीन प्लस सी की तीन माइनस तीन ए बी सी का जो फॉर्मूला है वह है A plus B plus C bracket में A square plus B square plus C square Minus A B minus B C minus C A. तो दोस्तों इन पे कैसे कैसे फॉर्मूले क्वेश्चन बन सकते हैं और ये फॉर्मूलों के बारे में हम दोस्तों चर्चा करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं पहले फॉर्मूले की बात करता हूँ। दोस्तों देखिए यहाँ पे क्या है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर है। तो दोस्तों अगर मैं इस फॉर्मूले को एक मिनट के लिए आपको बना के ही दिखाऊं, दरअसल ये है क्या, तो दोस्तों हम बहुत ही सरलता से ये बात समझ सकते हैं कि यहाँ ए प्लस बी और ए प्लस बी अगर इन ब्रैकेट की है ना, ए प्लस बी की ए प्लस बी में ही मल्टीप्लाई की जाए तो दोस्तों ये क्या होगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। जैसे हम दो गुणा दो की गुणा करते हैं दोस्तों और क्या लिख देते हैं, दो की पावर दो, तो ए प्लस बी और ए प्लस बी का ही मतलब है ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो दोस्तों अगर यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई किया जाए, कैसे करते हैं दोस्तों कि ए की ए में गुणा की है ना, फिर इस ए की किसमें करी, बी में, फिर इसके बाद दोस्तों चलिए पहले ही कर देते हैं, ए की ए में गुणा कितना दोस्तों, ए स्क्वायर, और दोस्तों ए की बी में गुणा कितना दोस्तों, ए बी, है ना। और दोस्तों अब इस बी की गुणा ए में करेंगे दोस्तों, आप इसे बी ए लिखें या ए बी लिखें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, गुणा में दोस्तों इससे फर्क नहीं पड़ता। और बी की गुणा जब आप बी में करेंगे दोस्तों क्या होगा, बी स्क्वायर आएगा। तो दोस्तों दरअसल देखिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर जो है वो क्या बना है दोस्तों, ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन गया है दोस्तों आपका ए स्क्वायर, और ए बी और ए बी कितने दोस्तों, दो A B plus B square, जिसमें ज़्यादातर दोस्तों हम क्या करते हैं, इसी को हम दो ए बी को अक्सर हम पीछे ही लिखते हैं, और इस तरीके से दोस्तों ए प्लस बी का क्या दोस्तों होल स्क्वायर, जैसे A square plus B square plus दोस्तों क्या दो ए बी। तो दोस्तों उम्मीद है आपको सबसे पहली बात जो मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूँ कि वो ये फॉर्मूला क्या है और किस तरीके से हम इसे प्राप्त करते हैं, पूरी एक्सप्लेनेशन मैंने दोस्तों यहाँ पे कर दी है आपके सामने। इसके अलावा दोस्तों क्वेश्चंस किस तरीके के यहाँ पे बन सकते हैं उसको जरा हम देख लेते हैं। तो दोस्तों देखिए, मान लीजिए हमारे पास एक संख्या है कितनी दोस्तों, 173 और गुणा 173, ठीक है दोस्तों, प्लस दोस्तों 27 गुणा 27 प्लस दो गुणा एक सौ तिहत्तर और गुणा सत्ताईस। दोस्तों इस तरीके की चीज़ें हमारे पास मौजूद हैं। ये क्वेश्चन दोस्तों हमारे सामने लिखा हुआ है पेपर में, है ना, या दोस्तों एक्सरसाइज में करते हुए इस तरीके का अगर एक सवाल हमारे सामने लिखा है तो दोस्तों हमें पहले एक बार देखने में बहुत ही साधारण तरीके से अगर हम इसे देखेंगे या सोचेंगे तो हमें लगेगा कि एक सौ तिहत्तर की एक सौ तिहत्तर में गुणा करनी पड़ेगी भाई, फिर प्लस है दोस्तों तो इनकी गुणा करेंगे दोस्तों, इसके अलावा इन सभी की गुणा करेंगे और सभी को क्या करेंगे दोस्तों, जोड़ेंगे। तो दोस्तों ऐसा करने में है ना हमारा काफ़ी ज़्यादा समय जा सकता है, लेकिन अगर क्वेश्चन को हम थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे और समझेंगे दोस्तों तो देखिए अगर आप समझें यहाँ पे कि अगर हम ए को एक सौ तिहत्तर कह दें, है ना, एक सौ तिहत्तर को क्या कह दें, ए कह दें, वहीं दोस्तों सत्ताईस को हम क्या कह दें, बी कह दें, तो गौर से देखने पे हमें पता लगेगा दोस्तों कि ए गुणा ए है, ये क्या है दोस्तों, ए गुणा ए है, है ना। एक सौ तिहत्तर को ए लिखिए, इसको भी ए लिखिए, ए गुणा ए प्लस दोस्तों इसे क्या लिखिए आप, सत्ताईस को बी लिखिए, है ना, तो बी गुणा बी। तो दोस्तों वहीं ये दो का दो और एक सौ तिहत्तर को दोस्तों कितना ए और दोस्तों सत्ताईस को कितना बी। तो दोस्तों अगर इस तरीके से है और ये कुछ ए स्क्वायर प्लस क्या दोस्तों बी स्क्वायर और प्लस क्या दोस्तों दो ए बी बने, तो दोस्तों तुरंत हमें दिमाग में आवे कि भाई दरअसल ये क्या है, ये A square plus B square plus दो A B, A square plus B square plus दो ए बी जो है दोस्तों ए प्लस बी का होल स्क्वायर भी तो है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर ही तो है। तो दोस्तों है कि नहीं है, तो बिल्कुल है। तो अब अगर हम दोस्तों इस तरीके से इसे सोल्व करें तो बताओ ए का मान क्या है दोस्तों हमारे पास, ए का मान दोस्तों यहाँ पे लिख दे रहा हूँ मैं, ए का मान कितना है दोस्तों हमारे पास एक सौ तिहत्तर है। तो दोस्तों वहीं बी का मान कितना है हमारे पास सत्ताईस है, और तब हम उसका होल स्क्वायर कर दें दोस्तों, एक सौ तिहत्तर और सत्ताईस कितने हो जाएंगे बताइए दोस्तों, है ना, दो सौ हो जाएंगे। और उसका अगर हम वर्ग कर दें तो दोस्तों दो का वर्ग कितना चार और दो जीरो की कितनी दोस्तों चार जीरो। तो कितनी सरलता से दोस्तों हम इसका आंसर प्राप्त कर सकते हैं। क्या आपको ये बात समझ में आई है दोस्तों? तो बिल्कुल आपको ये बात जरूर समझ में आई होगी दोस्तों। तो इस तरीके से दोस्तों हमने पहले सबसे पहले क्वेश्चन की बात की तो कि किस तरीके से यहाँ पे क्वेश्चन हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों एक और उदाहरण मैं यहाँ पे आपको करा देता हूँ कि जिससे कि और चीज़ें थोड़ी सी बेहतर ढंग से क्या हो जाए दोस्तों, क्लियर हो जाए। तो चलिए दोस्तों एक और उदाहरण में एक बार यहाँ पे ले लेता हूँ आपके लिए कि दोस्तों चलिए हमारे पास एक संख्या है एक सौ सत्तर गुणा एक सौ सत्तर, ठीक है दोस्तों, प्लस दोस्तों यहाँ पे कर लेते हैं एक सौ तीस गुणा एक सौ तीस और प्लस दोस्तों दो गुणा एक सौ सत्तर गुणा एक सौ तीस। अब दोस्तों इसका मान तो दोस्तों वही कि अगर हम इसे साधारण तरीके से सोचेंगे तो दोस्तों क्या सोच रहे होंगे कि एक सौ सत्तर गुणा एक सौ सत्तर है भाई, एक सौ तीस गुणा एक सौ तीस है भाई, प्लस दो गुणा एक सौ सत्तर एक सौ तीस है। लेकिन दोस्तों अगर हम ध्यान दें, ऑब्जर्व करें कि भाई अगर हम इसको दोस्तों क्या मान लें, ए मान लें, इसको क्या मान लें दोस्तों, बी मान लें, और दोस्तों यहाँ पे दो ए बी बन जाएगा। तो चलिए दोस्तों एक बार हमसे करके मैं आपको बता रहा हूँ कि भाई यहाँ पे मैं क्या कहना चाहूँ कि एक सौ सत्तर जो है दोस्तों अगर उसको ए मान लें, क्या मान लें ए, और दोस्तों वहीं एक सौ तीस को दोस्तों हम क्या कहें, बी कहें, तो ये ए गुणा ए, एक सौ सत्तर को क्या ए और ये भी ए, तो दोस्तों वैसे ही ये क्या बनेगा, ए स्क्वायर बनेगा। और दोस्तों एक सौ तीस गुणा एक सौ तीस तो दोस्तों बी गुणा बी, तो दोस्तों क्या बनेगा, बी स्क्वायर बनेगा। तो दोस्तों वहीं ये क्या है दो और ये क्या है ए और ये क्या है बी, तो दोस्तों इस तरीके से ये ए प्लस बी का क्या बन जाएगा, होल स्क्वायर बन जाएगा। तो दोस्तों अब अगर हम इसको यहाँ से सोल्व करें, ए का मान क्या रखें दोस्तों, जो कि हमने मान रखा था एक सौ सत्तर, और बी का मान क्या दोस्तों एक सौ तीस, और इसका वर्ग करें दोस्तों ये जोड़ के कितने हो जाएंगे, आपको अच्छे से पता है तीन सौ हो जाएगा दोस्तों ये। और तीन सौ का वर्ग हमारे लिए कितना आसान, तीन का वर्ग नौ और दो जीरो के कितने दोस्तों चार जीरो। तो बेहतर ढंग से है ना, तो अगर हम इसकी गुणा करते, इसकी गुणा करते, इनकी गुणा करते, तब जोड़ते दोस्तों तब भी यही आता। लेकिन अगर हम समझें कि ये दरअसल दोस्तों क्या है, इस फॉर्मूले का इस्तेमाल किया गया है, किया जा सकता है इस क्वेश्चन में, है ना। हम इसे ए स्क्वायर बी स्क्वायर दो ए बी के हिसाब से, यानी कि ये वाला पार्ट जिसे हम आर एच एस कह सकते हैं दोस्तों, राइट हैंड साइड है ना, हमारा जो ये दाहिना हाथ है ना, राइट हैंड साइड, और ये क्या है दोस्तों, लेफ्ट हैंड साइड। तो दोस्तों देखिए, ऐसा नहीं होता कि हमेशा आप इसको ऐसे ही फॉर्मेट में लिखो। दोस्तों आप एल एच एस को आर एच एस की तरह यूज कर सकते हो, या आर एच एस को दोस्तों एल एच एस के रूप में भी कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों क्या बढ़ना था, A square plus B square plus दो ए बी। तो दोस्तों आर एच एस वाला पार्ट बनना था, तो हम उसे क्या लिख रहे थे, एल एच एस वाले पार्ट के इक्वल लिख रहे थे कि भाई ये चीज़ तो ए प्लस बी के होल स्क्वायर के बराबर होती है। दोस्तों ए का मान एक सौ सत्तर, बी का एक सौ तीस है ना, इस तरीके से हमने सोल्व किया। तो उम्मीद है दोस्तों इस तरीके से की बात जरूर समझ में आई होगी। चलिए दोस्तों आगे एक एग्जाम्पल हम देखते हैं। तो दोस्तों अभी अभी हमने बात किस पे की, पहले फॉर्मूले पे, है ना, ए प्लस बी के होल स्क्वायर के फॉर्मूले। दोस्तों दूसरे फॉर्मूले और पहले फॉर्मूले ज़्यादा अंतर नहीं, जहाँ बीच में प्लस है तो वहीं क्या है, माइनस है। और इसका आर एच एस पार्ट देख पा रहे हैं दोस्तों, ए स्क्वायर बी स्क्वायर तो दोनों सेम ही है, केवल और केवल चिन्ह का फर्क कहाँ पड़ा है दोस्तों, ये वाले सेक्शन पे, है ना। तो चलिए दोस्तों एक बार तो सबसे पहले हम पिछले ही सवाल की तरह इसको एक बार बना के देखते हैं कि ए माइनस बी का होल स्क्वायर दरअसल क्या है दोस्तों, कि ए माइनस बी के ब्रैकेट की ए माइनस बी के ब्रैकेट में मल्टीप्लाई करके ज्ञात किया जा सकता है। जैसे ए की ए में गुणा करें तो दोस्तों कितना, ए स्क्वायर, ए की अगर बी में गुणा करें तो दोस्तों माइनस कितना, ए बी, क्योंकि प्लस माइनस क्या होता है, माइनस। और दोस्तों अब देखिए बी माइनस प्लस माइनस, दोस्तों बी के ए में गुणा करें वही बी ए या ए बी जो भी लिखना चाहें दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे तो गुणा कर ही दी है, अब यहाँ पे माइनस गुणा माइनस दोस्तों क्या हो जाएंगे यहाँ पे प्लस। तो दोस्तों देख पा रहे हैं आप क्यों बी स्क्वायर का साइन यहाँ पे क्या है दोस्तों, प्लस हुआ है, क्योंकि यहाँ माइनस यहाँ भी माइनस, तो माइनस माइनस मल्टीप्लाई में प्लस, तो बी स्क्वायर दोस्तों। तो दरअसल दोस्तों ये फॉर्मूला जो बना है A square minus A B minus A B minus के कितने, दो ए बी, और प्लस के कितने दोस्तों, बी स्क्वायर। इस तरीके से दोस्तों ये फॉर्मूला जो है आपके सामने बना हुआ है ए माइनस बी का होल स्क्वायर का। अब देखिए दोस्तों ये तो हमने फॉर्मूले की एक्सप्लेनेशन आपको कर दी, और इसको सामान्यतः रूप में ज़्यादातर हम क्या लिखते हैं, किस तरीके से लिखते हैं, ये जो दो ए बी वाला पार्ट है दोस्तों उसको हम ज़्यादातर पीछे ही लिखते हैं। तो ए स्क्वायर और बी स्क्वायर क्या है, देखिए दोस्तों इसके आगे प्लस है तो यहाँ पे प्लस बी स्क्वायर, और यहाँ पे दोस्तों कितने, माइनस के दो ए बी। तो दोस्तों इस तरीके से तो हमने बात की है कि क्वेश्चन फॉर्मूला जो है किस तरीके से है ना बनाया गया है, वो बारी बात कर ली। तो चलिए दोस्तों इस पर अगर क्वेश्चन देखना चाहें तो हम किस तरीके से यहाँ पे बात कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों पिछले ही क्वेश्चन की तरह अगर हम यहाँ पे कोई क्वेश्चन ले लें कि दोस्तों चलिए हम यहाँ पे ले लेते हैं एक क्वेश्चन है ना, एक सौ तिरपन गुणा एक सौ तिरपन, ठीक है दोस्तों, और प्लस दोस्तों यहाँ पे हम ले लेते हैं फिफ्टी थ्री, मतलब तिरपन ही ले लेते हैं, या तिरपन नहीं ले दोस्तों, चलो तिहत्तर ले लेते हैं दोस्तों, है ना, तिहत्तर गुणा तिहत्तर और दोस्तों माइनस दो गुणा एक सौ तिरपन गुणा तिहत्तर। अगर इस तरीके से बात करें तो दोस्तों अगर हम थोड़ा सा भी फोकस करके देखें तो दोस्तों अब हम सामान्य से थोड़ा अलग सोच पा रहे हैं कि भाई ये दरअसल में गुणा नहीं करनी, गुणा नहीं करनी, इन्हें गुणा करके इन्हें जोड़ना और इन्हें घटाना नहीं है। हम यहाँ पे एक फॉर्मूला देख सकते हैं कि हमारे पास एक फॉर्मूले की शक्ल में है ये चीज़ें, और अगर हम ध्यान से देखेंगे तो हम ज़रूर उसको प्राप्त कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों अगर यहाँ पे एक सौ तिरपन को आप क्या कहें, ए कहें, क्या कहें दोस्तों, ए, तो वहीं दोस्तों अगर तिहत्तर को आप क्या कहें, बी। तो गौर से देखिए ये ए ये ए, तो बीच में क्या है, गुणा। तो दोस्तों क्या आप उसे ए स्क्वायर लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। चाहे तो एक लाइन और कर लेते हैं दोस्तों, ए और गुणा ए। दोस्तों वहीं ये क्या है, अगर इसे बी लिखें और इसे बी लिखें तो दोस्तों बी गुणा बी, और दोस्तों वहीं दो, ये कितना ए और ये कितना दोस्तों बी। अब देखिए दोस्तों ए गुणा ए कितना हुआ, ए स्क्वायर, बी गुणा बी कितना हुआ, बी स्क्वायर। तो दोस्तों वहीं ये दो ए बी है आपका। क्लियर है दोस्तों? तो बताओ अब ये फॉर्मूला साफ साफ नहीं पता लग रहा है क्या, ये आर एच एस वाला पार्ट बन गया A square plus B square minus दो ए बी, जिसको आप एल एच एस में क्या लिख सकते हैं दोस्तों, ये किसके इक्वल होता है, ए माइनस बी के होल स्क्वायर के। अब दोस्तों अगर इस तरीके से हम सोल्व करें, इस तरीके से बना के, तो हमें पता लग जाएगा कि ए कितना है, एक सौ तिरपन है, जबकि बी कितना है दोस्तों, तिहत्तर है। समझ पा रहे हैं आप? और अगर इन्हें घटा देंगे दोस्तों कितना आएगा बताओ, तीन में से तीन गए जीरो, पंद्रह में से सात गए कितने दोस्तों, आठ। और दोस्तों उसका वर्क करेंगे तो बताओ आठ का वर्क कितना दोस्तों, चौंसठ, और एक जीरो की कितनी दोस्तों, दो जीरो। तो दोस्तों बताइए क्या आपको ये बात समझ में आ रही है? तो उम्मीद है दोस्तों जरूर आपको ये चीज़ें समझ में आ रही हो। किस तरीके से हम पहले दो क्वेश्चनों के बारे में दोस्तों यहाँ पे है ना चर्चा कर सकते हैं, और इस तरीके के क्वेश्चन को जिस तरीके से दोस्तों बनाया गया हो या दिया गया हो तो उनको इस तरीके से दोस्तों है ना इस प्रकार के क्वेश्चन को ये माइनस बी का होल स्क्वायर, अगर यहाँ पे माइनस है और अगर यहाँ पे प्लस होता तो दोस्तों यही ए प्लस बी का होल स्क्वायर का है ना क्वेश्चन दोस्तों फॉर्मूला जरूर बनता है यहाँ पे। तो उम्मीद है दोस्तों ये दो उदाहरण आपको जरूर समझ में आए होंगे। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन फॉर्मूला को समझते हैं आप। तो आइए दोस्तों अगले हम फॉर्मूले की बात करते हैं। उम्मीद है दोस्तों ये दो फॉर्मूले आपको बेहतर ढंग से जरूर समझ में आए होंगे। तो पह अब हम तीसरे की बात करते हैं, तो किस तरीके से हमने बनाया है। जैसे दोस्तों हमने पहले कहा था कि इन दोनों को हमने प्लस किया था इसमें, तो चलिए दोस्तों एक बार इसे लिख लेते हैं कि दरअसल वो क्या है। वहाँ पे गौर से देखिए दोस्तों, क्या है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, और वह क्या है, A square plus B square, और प्लस दोस्तों कितना, दो ए बी। तो दोस्तों वहीं ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या है, देखिए A square plus B square minus के दो ए बी। अब अगर दोस्तों हम इन्हें क्या करेंगे, जोड़ेंगे, क्या करेंगे दोस्तों, इन्हें हम जोड़ देंगे अगर, तो देखिए दोस्तों क्या मिलेगा हमें, प्लस के दो ए बी से माइनस के दो ए बी कैंसिल हो जाएंगे। तो दोस्तों अगर इनको हम जोड़ दें ए प्लस बी का होल स्क्वायर और प्लस यहाँ पे क्या दोस्तों ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो ध्यान से देखिए दोस्तों ए स्क्वायर ए स्क्वायर, दोस्तों आप क्या लिख सकते हैं इसको, दो ए स्क्वायर। वहीं दोस्तों बी स्क्वायर बी स्क्वायर को जोड़ दें अगर, तो क्या लिखा जा सकता है दोस्तों, दो बी स्क्वायर। यहाँ पे ये कैसे कैंसिल हुआ, क्योंकि ये प्लस और ये माइनस था, जबकि ये दोनों क्या है पॉजिटिव है, इसलिए जोड़ दिया दो स्क्वायर, ये भी प्लस ही है, इनको भी जोड़ दिया दोस्तों दो बी स्क्वायर। और दोस्तों अगर यहाँ दो कॉमन ले लें तो इस तरीके से ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर है ना दोस्तों, यहाँ पे बराबर नहीं है दोस्तों, क्या है, प्लस है, और ये कितना ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर दो कॉमन लेने के बाद क्या बना दोस्तों, A square plus B square. तो दोस्तों ये स्थिति बनी है। अब देखिए ये चीज़ें अगर हम समझ में आए दोस्तों तो बहुत अच्छा क्वेश्चन जो है दोस्तों इस फॉर्मूले पे यहाँ पे है ना दोस्तों बनाया जा सकता है। जैसे कि दोस्तों है ना, अक्सर आप इस प्रकार के क्वेश्चन एक्सरसाइज में, ये पहला लेसन है दोस्तों, आगे दशमलव भिन्न है, सरलीकरण है दोस्तों। पहले जो छः सात लेसन है जो कैलकुलेशन बेस्ड और फॉर्मूला बेस्ड लेसन हैं दोस्तों, वहाँ पे ही बहुत ज़्यादा चीज़ें काम आने वाली हैं। तो दोस्तों आप इन्हें बार बार देखिए। अगर आपको शुरुआत में आप फ्रेशर हैं दोस्तों, है ना, आपको ये चीज़ें पहली बार देख रहे हैं, पता कर लग रही है, तो इनको दोस्तों बार बार देखिए, करिए इन्हें, लिख लिख के प्रैक्टिस करिए, तो चीज़ें काफ़ी आसान होगी और ये आपके पेपर के लिए काफ़ी आप है ना दोस्तों आपका सह साथ देंगे, सहयोग करेंगे आपके सिलेक्शन में। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे देखते हैं। अब अगर मैं इस पर क्वेश्चन बनाना चाहूँ, किस तरीके का क्वेश्चन यहाँ पे बन जाता है दोस्तों, तो चलिए देखिए, जैसे कि मैं यहाँ पे एक लिख देता हूँ संख्या तीन सौ कितना दोस्तों तैंतालीस प्लस एक सौ, मान लीजिए दोस्तों मैंने ले लिया यहाँ तेईस ले लिया है और उसका होल स्क्वायर। फिर दोस्तों यहाँ पे देखिए तीन सौ तैंतालीस माइनस एक सौ तेईस का होल स्क्वायर, इस तरीके से दोस्तों। और बटे में दोस्तों क्या करें, तीन सौ तैंतालीस गुणा तीन सौ तैंतालीस प्लस एक सौ कितना दोस्तों तेईस गुणा एक सौ तेईस। अगर इस प्रकार का दोस्तों क्वेश्चन आपको दे दिया गया है तो इसके सहायता से कैसे आप सवाल को आसानी से कर सकते हैं। अगर आप गौर से देखिए दोस्तों, यहाँ पे दो ही नंबर हमने प्रयोग किए हैं। अगर आप यहाँ तीन सौ तीन सौ तैंतालीस को दोस्तों क्या कहें, ए कहें, और दोस्तों वहीं अगर एक सौ तेईस को आप क्या कहें दोस्तों, बी कहें, तो गौर से देखिए अगर आप यहाँ लिख दें ए तो दोस्तों ए और ये क्या लिख दें दोस्तों बी, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर होगा। तो दोस्तों वहीं ये ए माइनस बी का क्या होगा, होल स्क्वायर होगा। अब बताओ दोस्तों तीन सौ तैंतालीस अर्थात ए गुणा तीन सौ तैंतालीस अर्थात ए, ए गुणा ए दोस्तों क्या हुआ ये ए स्क्वायर। तो दोस्तों ये एक सौ तेईस गुणा एक सौ तेईस, बी यहाँ पे लिखेंगे गुणा बी लिखेंगे, तो दोस्तों बी गुणा अगर बी लिख देंगे तो क्या होगा, बी स्क्वायर ही होगा निश्चित रूप से। तो उम्मीद है ये बात आपको जरूर समझ में आ रही होगी। अब बताओ दोस्तों ऊपर जो फॉर्मूला है, ये जो फॉर्मूला है ये बना है, है ना, ए प्लस बी का होल स्क्वायर और प्लस दोस्तों ए माइनस बी का होल स्क्वायर, इसके स्थान पर आप क्या लिख सकते हो दोस्तों, दो और ब्रैकेट में A square plus B square और बटे में क्या बचा है दोस्तों यहाँ पे A square plus B square. दोस्तों ये यहाँ पे इन्होंने इस तरीके से दिया, इस तरीके का अरेंजमेंट है कि ए स्क्वायर बी स्क्वायर कट जाएगा और दोस्तों हमेशा ही क्या बचने वाला है आपका आंसर दो। तो बताओ दोस्तों क्या ए का मान रखने की आवश्यकता पड़ी है? नहीं। क्या बी का मान रखने की आवश्यकता पड़ी? नहीं। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे ध्यान से इसे समझ रहे हैं तो दोस्तों आप एक चीज़ देख सकते हैं कि यहाँ पे ए और बी बचता ही नहीं, जबकि इसमें बचा था, इसमें बचा था, तो ए और बी के हमें मान रखने पड़े थे लास्ट में दोस्तों। लेकिन दोस्तों यहाँ पे क्या बचा, केवल और केवल दो। यानी कि इस प्रकार का अगर कोई भी क्वेश्चन है दोस्तों, कोई भी क्वेश्चन है, आप सीधे सीधे दोस्तों क्या कह सकते हैं कि इस प्रकार के सवाल का आंसर हमेशा ही, हमेशा है ना दोस्तों, जिस भी क्वेश्चन में ये वाला फॉर्मूला आपका लग रहा होगा दोस्तों, इस तरीके की सिचुएशन में तो हमेशा उस तरीके का क्वेश्चन का आंसर आप क्या दे सकते हैं दोस्तों, दो। क्या दे सकते हैं दोस्तों, दो। कि हमेशा आंसर कितना आएगा दोस्तों, दो। क्लियर है दोस्तों। अगर आप हमेशा याद रखें कि अगर ये वाला फॉर्मूला पहचान लें कि ऊपर इस तरीके का फॉर्मेशन है दोस्तों, है ना, और इस तरीके से A square plus B square cancel होकर हमेशा ही आंसर क्या देगा दोस्तों, दो। तो दोस्तों उम्मीद है आप ये बात जरूर समझ रहे हैं। तो चलिए दोस्तों एक और एग्जाम्पल मैं यहाँ पे इस तरीके का आपके सामने लिख देता हूँ कि दोस्तों अगर आपके पास एक संख्या है एक पॉइंट सात तीन दो प्लस पॉइंट जीरो जीरो आठ की होल पावर दो, तो दोस्तों वहीं एक पॉइंट सात तीन दो माइनस पॉइंट जीरो जीरो आठ की होल पावर दो बटे दोस्तों कितना one point seven three two गुणा मतलब दोस्तों एक पॉइंट सात तीन दो प्लस पॉइंट जीरो जीरो आठ गुणा पॉइंट जीरो जीरो आठ। तो दोस्तों देखिए अगर आपने सारी स्थिति को अच्छे से ऑब्जर्व कर लिया है और आप समझें कि अगर दरअसल यहाँ पे कुछ भी अलग नहीं है कि हम इन्हें जोड़ें उसका वर्क करें, इन्हें घटाएं वर्क करें, इनकी गुणा करें तब सोल्व करें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अब गौर से देख रहे हैं केवल दो संख्या है, एक ये एक ये, और अगर इस तरीके से अगर आप इसे ए कहेंगे दोस्तों तो वापस वही बात होगी कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर बनेगा। यहाँ पे यहाँ पे क्या बनेगा दोस्तों, ए माइनस बी का होल स्क्वायर बनेगा। नीचे दोस्तों देखिए ए गुणा ए यानी कि ए स्क्वायर बनेगा, ये क्या दोस्तों बी गुणा बी, बी स्क्वायर बनेगा। और जैसे ही आप इसका फॉर्मूला लगाओगे दोस्तों क्या दो अंडर रूट में ए मतलब दोस्तों ब्रैकेट में A square plus B square और बटे में ही पहले से ही दे के रखते हैं ताकि ये चीज़ कैंसिल हो जाए, कौन सी भला A square plus B square वाले की। इस तरीके से दोस्तों हमेशा ही आंसर क्या आने वाला है, दो। देखिए दोस्तों आया है ना दोस्त, यहाँ पे अपने पॉइंटों के नंबर लिए, यहाँ पे हमारे साधारण नंबर थे दोस्तों, लेकिन लास्ट में दोस्तों क्योंकि ए और बी ही नहीं बचता, जो आंसर दो है वो ए और बी के मान से क्या है दोस्तों स्वतंत्र है, उसमें ए और बी बचता ही नहीं। इसलिए दोस्तों हर सिचुएशन आप ध्यान रख सकते हैं जहाँ पे भी ए प्लस बी का होल स्क्वायर और ए माइनस बी के होल स्क्वायर के बीच में प्लस का साइन हो तो दोस्तों आप थोड़ा सा क्वेश्चन को ध्यान से ऑब्जर्व करके कह सकते हैं कि इसका आंसर हमेशा ही क्या आएगा दोस्तों, दो आएगा। उम्मीद है दोस्तों क्वेश्चन जो तीसरा फॉर्मूला है उसके एग्जाम्पल भी आपको जरूर बेहतर लगे होंगे और बेहतर ढंग से समझ में आए होंगे। अब दोस्तों अगले उसको समझते हैं। तो आइए दोस्तों अगले फॉर्मूले यानी कि इस चौथे फॉर्मूले को, सूत्र को दोस्तों हम देखते हैं और समझते हैं। तो दोस्तों जहाँ पे हमने क्वेश्चन जो फॉर्मूला नंबर तीन था वो इन दोनों को हमने जोड़ करके प्राप्त किया था, तो दोस्तों वहीं देखिए इसके बीच में क्या साइन है, माइनस है, यानी कि इन दो को दोस्तों हमने घटा के इसे प्राप्त किया है। तो चलिए दोस्तों इसे समझते हैं और दोस्तों इसमें तो और ख़ास बात बनेगी, तो चलते हैं दोस्तों सबसे पहले इनको एक बार घटा के देख लेते हैं। तो दोस्तों ए प्लस बी का जो होल स्क्वायर है वह क्या है, A square plus B square और प्लस दो ए बी।
तो दोस्तों वहीं ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या है दोस्तों, A square plus B square और माइनस कितने दोस्तों, दो ए बी। ये तो हम समझ ही चुके हैं बेहतर ढंग से। अब दोस्तों अगर हम इन्हें घटाएं, क्या करें दोस्तों, घटाएं, तो दोस्तों आप अच्छे से जानते हैं घटाने में, जैसे यहाँ पे कुछ कोई साइन नहीं है तो हम इसे प्लस समझते हैं, तो दोस्तों यहाँ पे क्या हो गया, माइनस कर देंगे। यहाँ पे दोस्तों कोई साइन नहीं है, हम इसे प्लस समझते हैं, दोस्तों क्या कर देंगे, माइनस। यहाँ पे दोस्तों प्लस है तो हम इसे क्या कर देंगे, माइनस। तो दोस्तों वहीं जहाँ पे ये माइनस है दोस्तों इसको हम क्या कर देने वाले हैं, प्लस कर देने वाले हैं। इतनी बात जरूर क्लियर हो गई आपको। अब बताओ दोस्तों, ए स्क्वायर प्लस का माइनस का ए स्क्वायर कैंसिल हुआ, बी स्क्वायर प्लस का माइनस का बी स्क्वायर क्या हुआ, कैंसिल हुआ। तो दोस्तों यहाँ पे हम इस चीज़ को कैसे लिखेंगे, इधर ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस दोस्तों ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो दोस्तों बताओ ये प्लस के दो ए बी और प्लस के दो ए बी, इस तरीके से दोस्तों ये क्या बन चुका है दोस्तों, चार ए बी दोस्तों बराबर में बन चुका है। तो सबसे पहले दोस्तों एक सिम पिछले ही एग्जाम्पल की तरह हम अगर इस पे भी एक एग्जाम्पल बनाना चाहें तो चलिए बना लेते हैं दोस्तों कि मान लीजिए हमारे पास एक चीज़ है, आ, हम यहाँ पे ले लेते हैं सात सौ तिरपन प्लस दोस्तों आप कुछ भी ले लीजिए दो सौ, देखिए इकहत्तर ले लिया दोस्तों मैंने, इसका होल स्क्वायर माइनस सात सौ तिरपन और माइनस दोस्तों कितना दो सौ इकहत्तर का होल स्क्वायर बटे। तो दोस्तों देखिए इसके बटे में जो होगा वो इसी तरीके से होगा ताकि जब ये फॉर्मूला अप्लाई किया जाए तो बेहतर ढंग से कट जाए। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे क्या हो रहा था, यहाँ पे ऐसा हो रहा था कि A square plus B square की स्थिति देता था ताकि वो कट के दो आंसर बचे। दोस्तों इसमें क्या होगा, ए और बी है तो दोस्तों नीचे ऐसा ही देगा जो ताकि ए और बी बने, यानी कि दोस्तों अगर ए सात सौ तिरपन है और बी दो सौ इकहत्तर है तो नीचे इनकी मल्टीप्लाई देगा केवल ऐसे दो सौ तिहत्तर गुणा दो सौ इकहत्तर, सात सौ तिरपन गुणा दो सौ इकहत्तर दोस्तों इस तरीके से लिख के देगा दोस्तों। इस बार ऐसा नहीं दिया कि जैसे A square plus B square, क्योंकि दोस्तों फिर कैंसिल नहीं होगा। तो ध्यान से देखिए अगर आप इसे क्या करें ए कहें दोस्तों, है ना, ए, तो दोस्तों ये क्या ए, और इसे क्या कहें दोस्तों आप बी कह दें। किसको भला ए आप किसे कह रहे हैं सात सौ तिरपन को दोस्तों, और बी किसको कह रहे हैं दो सौ इकहत्तर को दोस्तों। तो देखिए ए अगर इसे कह दें प्लस बी और दोस्तों बाहर क्या है होल स्क्वायर, वहीं दोस्तों माइनस इसे क्या करें हम ए माइनस बी का होल स्क्वायर दोस्तों, समझ पा रहे हैं आप। और नीचे देखिए दोस्तों क्या चीज़ है, ए बी है, ए कौन सात सौ तिरपन और बी क्या है दोस्तों दो सौ इकहत्तर। तो नीचे उसी हिसाब से दोस्तों क्या दिया है इन्होंने ए बी, क्यों, क्योंकि दोस्तों ए प्लस बी का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर का जो मान है, जो वैल्यू है वो है कितनी है दोस्तों चार ए बी है। कितनी है दोस्तों चार ए बी, और नीचे ये ए बी ही लिख कर देंगे ताकि ए बी से ए बी कैंसिल हो इस तरीके से। और देखिए दोस्तों इस तरीके से हमेशा आंसर आपका इस सवाल का क्या बचेगा दोस्तों, चार बचेगा। हमेशा ही इस तरीके के क्वेश्चन का जवाब आप क्या दे सकते हैं दोस्तों, चार दे सकते हैं। क्योंकि दोस्तों ये भी मान पहले की ही तरीके से दोस्तों अगर मैं बात करूं, देखिए दोस्तों कि इसमें भी ए और बी दोस्तों नहीं बचा है, ए भी यहाँ पे भी क्या है दोस्तों कट गए हैं। तो दोस्तों कटने के बाद यहाँ चार बचा, और क्योंकि यहाँ पे चार लिखा था और यहाँ पे कटने के बाद क्या बचता था दोस्तों दो, यानी कि प्लस वाले का आंसर हमेशा दो और माइनस यानी कि घटाने वाले का क्वेश्चन का आंसर दोस्तों हमेशा ही क्या होगा आपका चार होगा। अगर इस स्थिति को हम बेहतर ढंग से समझ सकें दोस्तों तो कोई दिक्कत नहीं होगी। तो दोस्तों क्योंकि ये नंबर्स इनके मान चाहे कुछ भी हों, बड़े हों छोटे हों, पॉइंट के हों, कुछ भी हों, कोई फर्क नहीं आएगा, क्योंकि दोस्तों ए और बी लास्ट में बचता ही नहीं, उसका मान ही कहीं नहीं रखना, और मान ही नहीं रखना तो दोस्तों कट कुटा के कितना बचेगा, हमेशा चार ही बचेगा, जैसे कि उसमें कितना दोस्तों दो। तो दोस्तों उम्मीद है ये एग्जाम्पल आपको जरूर समझ में आया होगा। तो चलिए दोस्तों अगला एग्जाम्पल देखते हैं। तो देखिए दोस्तों अभी हमने ये फॉर्मूला अभी बात की थी, तो चलिए इस पे दोस्तों एक और हम चीज़ समझते हैं। यहाँ पे दोस्तों ए प्लस बी का होल स्क्वायर है ना, और माइनस दोस्तों ए माइनस बी का होल स्क्वायर करके आपको क्या मिला दोस्तों चार ए बी। देखिए दोस्तों अब यहाँ से ध्यान से समझिए, अगर इस चार ए बी को इधर लिया मैं माइनस और अगर इसको इधर ले जाए तो दोस्तों प्लस। तो दोस्तों क्या कहने का मतलब है कि अगर ए प्लस बी का होल स्क्वायर में से ये इधर आके माइनस हो जाए तो चार ए बी इधर माइनस हो जाएंगे, तो दोस्तों ये माइनस इधर जाएगा क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा। तो दोस्तों ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर आएगा। तो कहीं ना कहीं दोस्तों इस स्थिति में भी हम क्या कर सकते हैं, क्वेश्चन क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों अगर मैं आपको लिख के दूं कि भाई पाँच सौ छिहत्तर, ठीक है दोस्तों, प्लस पाँच सौ दोस्तों क्या कर लेते हैं यहाँ पे, चलिए चौबीस कर ले दोस्तों, ठीक है, का वर्ग माइनस चार गुणा पाँच सौ छिहत्तर और गुणा दोस्तों कितना पाँच सौ चौबीस। इस तरीके का मैंने सवाल आपके सामने बना लिया है। तो दोस्तों अगर अब हमें ऐसा लगे कि हम इन्हें जोड़ेंगे, उसका वर्ग करेंगे, इनकी गुणा करेंगे और तब जाके इन्हें घटावेंगे दोस्तों, तो दोस्तों उससे बेहतर है, देखिए समझिए, अगर मैं इसको ए कह दूं, क्या कह दूं दोस्तों, ए पाँच सौ छिहत्तर को ए और पाँच सौ चौबीस को दोस्तों क्या बी। तो दोस्तों अगर ध्यान से समझेंगे ये ए प्लस बी का क्या बनेगा दोस्तों, होल स्क्वायर बनेगा, और दोस्तों माइनस के कितने दोस्तों चार ए बी, चार ए बी बनेगा। तो दोस्तों ए प्लस बी का होल स्क्वायर में से अगर चार ए बी माइनस हो जाए तो क्या बनने वाला है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर है ना। प्लस वाले में से अगर माइनस हो गए चार ए बी तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर बनेगा। अब अगर दोस्तों यहाँ से सोल्व करेंगे कि भाई पाँच सौ छिहत्तर में से पाँच सौ चौबीस क्या कर देंगे दोस्तों माइनस, और तब उसका वर्क करें तो बताओ छः में से चार गए कितने दोस्तों दो, है ना, और दोस्तों यहाँ पे सात में से दो गए कितने पाँच, तो दोस्तों बावन बचेगा और बावन का वर्ग आराम से कर देंगे कि दो का वर्ग कितना दोस्तों चार, और सत पच्चीस में दो जोड़े तो दोस्तों कितना सात। खैर दोस्तों ये तरीका मैं क्या कर रहा हूँ आप ये जानते ही होंगे, क्योंकि आर्मी स्पेशल बैच में हमने जो वर्गमूल करने की और वर्ग करने की जो ट्रिक्स सिखाई थी दोस्तों वो आपने जरूर देख रखी होंगी। खैर दोस्तों उम्मीद है आपको ये बात समझ में आई। इसी के अपोजिट दोस्तों किसी के दिमाग में ये बात उठ सकती है कि अगर हम यहाँ पर क्या करें, इसके उल्टा कर दें दोस्तों, तब हम यहाँ क्या कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों क्वेश्चन तो हम यहाँ पे बदल लेंगे, जरा मैं इसको एक बार समझाने का प्रयास कर लेता हूँ कि भाई अगर हमने यहाँ पे क्या करा था, ए प्लस बी का होल स्क्वायर में माइनस चार ए बी किया था, तो दोस्तों अगर चार ए बी को उधर भेज दें, यानी कि ए माइनस बी का होल स्क्वायर में हम चार ए बी क्या कर दें दोस्तों, जोड़ दें, तो दोस्तों वहीं ये क्या बन जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर भी बन जाएगा। तो दोस्तों अगर ए माइनस बी का माइनस वाले में अगर प्लस कर दें चार ए बी तो प्लस का फॉर्मूला बन जाता है, और प्लस वाले में अगर चार ए बी घटा दे तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर बन जाता है। तो दोस्तों इस तरीके से भी आप क्वेश्चन को बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बढ़ेंगे आगे। तो आइए दोस्तों अगले फॉर्मूले पे चलते हैं, जो कि काफ़ी पॉपुलर फॉर्मूला है हमारा। दोस्तों क्या है formula, A square minus B square बराबर क्या है दोस्तों, ए प्लस बी और दोस्तों ए माइनस बी, यही तो फॉर्मूला है। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते ही हैं, है ना, कि सबसे पहले चलिए हम बात कर लेते हैं इधर कि ये फॉर्मूला बना कैसे है। तो दोस्तों ये इधर से नहीं, इधर से देखिए, इसको हम दोनों ब्रैकेटों को क्या करेंगे, आपको मल्टीप्लाई करके दिखाएंगे। आर एच एस में जो लिखा है ए प्लस बी और ए माइनस बी को, और इन्हीं की गुणा से ये प्राप्त होगा। देखिएगा जरा, ए की गुणा अगर ए से करेंगे दोस्तों तो ए स्क्वायर हुआ, ए की गुणा फिर बी से करेंगे तो plus minus minus A B, ठीक है दोस्तों, ए की गुणा इसमें भी होगी। अब बी की गुणा इसमें करो तो दोस्तों प्लस के ए बी, और दोस्तों देखो प्लस माइनस, अब बी की गुणा जब बी में करेंगे प्लस माइनस माइनस कितना दोस्तों बी स्क्वायर। अब देखिए दोस्तों ये जो बीच वाले हैं, एक माइनस का ए बी आया, एक प्लस का ए बी, इस वजह से दोस्तों ए प्लस बी और ए माइनस बी की जो गुणा है वह क्या प्राप्त हुई दोस्तों, A square minus B square. और इस फॉर्मूले को दोस्तों ज़्यादातर यूज कैसे किया जाता है, इस फॉर्मेट में कि अगर A square minus B square है तो आप एक बार जोड़ दीजिए, एक बार घटा दीजिए। चलिए दोस्तों एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे कि दोस्तों हमारे पास एक एग्जाम्पल हो तिहत्तर गुणा तिहत्तर, है ना, माइनस दोस्तों क्या सत्ताईस गुणा सत्ताईस ये हो। तो दोस्तों हम देखिए इसमें क्या हम इनकी पहले गुणा करें फिर इनकी गुणा करें घटावें, या फिर दोस्तों ये फॉर्मूला लगा लें। दोस्तों देखिए जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे क्या है, तिहत्तर गुणा तिहत्तर यानी कि तिहत्तर का स्क्वायर, और दोस्तों ये कितना है सत्ताईस गुणा सत्ताईस यानी कि सत्ताईस का स्क्वायर। तो दोस्तों अगर ए जो कि यहाँ पे तिहत्तर बैठ रहा है और बी जो कि यहाँ सत्ताईस बैठ रहा है, बीच में माइनस है और दोनों पे होल स्क्वायर लगा हुआ है, तो दोस्तों अगर इन दोनों को अगर हम एक बार क्या कर दे दोस्तों जोड़ दें और एक बार क्या कर दे घटा दें, तो तिहत्तर और सत्ताईस दोस्तों एक बार हम क्या करें इन दोनों को जोड़ देते हैं इस तरीके से, ठीक है दोस्तों, और एक बार हम इन्हें घटा देंगे, तिहत्तर माइनस कितने सत्ताईस। तो देखिए दोस्तों कितना आसान होगा तब ये सात और तीन दस, सात और दो नौ, यानी कि कुल मिला के दोस्तों कितना सौ, तेरह में से सात के दोस्तों कितने छः हैं और छः में से दो गए कितने दोस्तों चार। अब बताइए सौ और छियालीस की गुणा कितनी आसान है दोस्तों, छियालीस सौ, है ना। तो इस, इस तरीके से बड़ी आसानी से दोस्तों आप क्या कर सकते हैं ये फॉर्मूला अप्लाई करके, जहाँ पे भी इस तरीके से दो बार नंबर की गुणा ये दो की, और दोस्तों होल स्क्वायर लगाया, होल स्क्वायर लगाया, एक बार जोड़ दिया एक बार घटा दिया और सीधे सीधे अपना ये आंसर हमने प्राप्त कर लिया। तो चलिए दोस्तों अगले सूत्र को समझते हैं।
तो अगला सूत्र क्या है दोस्तों हमारा, छठा, a plus B plus C का होल स्क्वायर बराबर A square plus B square plus C square plus दोस्तों क्या दो A B plus B C plus C A. तो देखिए दोस्तों इस वाले फॉर्मूले में अगर मैं बात करूं कि ये बना कैसे है, तो दोस्तों आपको ये बात बहुत ही अच्छे से समझ में आ गई होगी कि a plus B plus C का होल स्क्वायर, तीन संख्या ले गए दोस्तों, क्या किया गया होगा, a plus B plus C के ब्रैकेट और a plus B plus C के ब्रैकेट की दोस्तों क्या करेगी गुणा, है ना, ए की पहले ए में, फिर ए की बी में, फिर ए की सी में, फिर बी की ए में, बी की बी में, बी की सी में, फिर सी की ए में, सी की बी में, सी की सी। दोस्तों तो इस पूरी गुणा को दोस्तों आप करके जरूर देखिएगा, है ना दोस्तों। तो मैं इसको आपको गुणा को नहीं दिखा रहा करके, इस पर चलेंगे हम सीधे दोस्तों एग्जाम्पल पे। तो दोस्तों इसका सूत्र ये है जो आप देख पा रहे हैं, ये तो आपको समझ में आ ही रहा होगा कि इन्हें गुणा करके आपको क्या प्राप्त हो जाने वाला है दोस्तों, A plus B plus C का फॉर्मूला, जो कि हम सूत्र के रूप में प्रयोग कर रहे हैं ना फॉर्मूला। तो A square plus B square plus C square, तो दोस्तों क्या मिलेगा, दो ए बी, दो बी सी, दो सी ए, जिसमें से दो कॉमन लेके दोस्तों हम इसे कुछ इस तरीके से लिखे रखते हैं, ठीक। अब इस पर देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे जो क्वेश्चन बनेगा इस फॉर्मेट से बनेगा, और ताकि आप उसे इस फॉर्मेट में लिख सकें। जैसे कि दोस्तों अगर आप यहाँ पे चलें तो देखिए, जैसे हम यहाँ पे कोई क्वेश्चन बनाने का प्रयास करें तो दोस्तों हम बना लेते हैं, देखिए जैसे बारह, बारह की पावर दो या बारह गुणा बारह कर लेते हैं दोस्तों, है ना। एक कर लिया दोस्तों हमने यहाँ पे आपका, चलिए दोस्तों क्या लिख लें, सात लिख लेते हैं दोस्तों, सात गुणा सात। दोस्तों एक हल्का सा ही क्वेश्चन मैं यहाँ पे बना दे रहा हूँ, एक गुणा एक प्लस दोस्तों दो गुणा बारह गुणा कितना दोस्तों सात प्लस यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिख लेते हैं दोस्तों बी सी का जो मान है वो क्या हो सकता है दोस्तों, सात गुणा एक प्लस दोस्तों वहीं पे ये सी ए यानी कि दोस्तों कितना एक गुणा बारह। इस तरीके से दोस्तों ये क्वेश्चन हो सकता है। तो दोस्तों अगर इस तरीके का कोई क्वेश्चन है और आप ध्यान से देखें कि बारह गुणा बारह है, ये सात गुणा सात है, ये एक गुणा एक है और दो ब्रैकेट के बाहर, ये ब्रैकेट यहाँ से लेके दोस्तों यहाँ पे जहाँ कम की वजह से मैंने सीधे लिखा, यहाँ पे आ, बाकी के दो हिस्से है ना, बारह गुणा सात प्लस सात गुणा एक और एक गुणा बारह दोस्तों नीचे लिख दिया है। तो दोस्तों अगर आप ध्यान से देखें तो ये बारह का क्या है, वर्ग है, ये क्या है दोस्तों सात गुणा सात, ये सात का वर्ग है और दोस्तों ये एक का वर्ग लिखा जा सकता है। तो दोस्तों वहीं ये क्या है, बारह गुणा सात प्लस सात गुणा एक और दोस्तों कितना एक गुणा बारह। तो दोस्तों बिल्कुल ये इसका ये फॉर्मूला है ना, है ना, ए स्क्वायर बी स्क्वायर और प्लस सी स्क्वायर दो ए बी बी सी और सी ए। तो दोस्तों अगर आप इसे बंद करें तो क्या लिख सकेंगे आप इसे, A plus B plus C यानी कि बारह प्लस सात प्लस एक का क्या दोस्तों होल स्क्वायर, और दोस्तों ये कितने हो जाने वाले हैं बीस, और बीस का होल स्क्वायर दोस्तों कितना चार सौ। तो इस तरीके से क्या है दोस्तों आप इस क्वेश्चन फॉर्मूले की सहायता से भी चीज़ों को है ना दोस्तों सोल्व कर सकते हैं। तो बढ़ेंगे दोस्तों अगले फॉर्मूले पे।
तो आइए दोस्तों अगले सूत्र के हिसाब से हम चीज़ों को देखने का प्रयास करते हैं। अगला जो सूत्र है दोस्तों वह क्या है हमारा, ए प्लस बी की होल पावर तीन। तो दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन बना है ए की तीन प्लस बी की तीन प्लस थ्री ए बी और ब्रैकेट में क्या दोस्तों ए प्लस बी। तो दोस्तों इसके लिए देखिए है ना, आपको ये तो बात समझ में आई रही होगी कि ए प्लस बी की पावर तीन का मतलब क्या है, A plus B A plus B A plus B तीन बार गुणा करके ये फॉर्मूला हमने प्राप्त किया होगा। तो चलिए दोस्तों अब हम इस बात पर नहीं चर्चा कर रहे, अब हम सीधे क्वेश्चन पे आ जाते हैं। दोस्तों मैंने यहाँ पे कहा कि यदि एक p बराबर कितना हो, निन्यानवे हो, तो करणी पे दोस्तों एक करणी पे तीन है, घातांक तथा करणी हम एक टॉपिक पढ़ने वाले हैं, थोड़ा सा उसकी का भी यूज होगा इस क्वेश्चन में, तो थोड़ा दोस्तों ध्यान से समझिएगा। और दोस्तों आगे है p की तीन प्लस एक प्लस तीन पी स्क्वायर प्लस तीन पी, इसका क्या मान होगा। तो दोस्तों अगर हम ध्यान से इस फॉर्मूले से इसकी कंपैरिजन करें तो हमें चीज़ें समझ में आएंगी कि करणी पे तीन है, चलिए रहने देते हैं। तो दोस्तों ये पी की तीन हुआ है ना, ये दोस्तों कितना पी की तीन है ना, जैसे वहाँ पे ए की तीन होता है, ये बी है, इस एक को हम एक की तीन लिख सकते हैं। तो दोस्तों वहीं यहाँ पे कॉमन है, यहाँ पे ए प्लस बी लिखा हुआ ना, तो अगर इनमें से हम कॉमन ले तो दोस्तों तीन पी कॉमन आ जाएगा, और तीन पी कॉमन आने के बाद यहाँ पे पी बचेगा, और दोस्तों यहाँ कितना बचेगा एक। अब देखिए दोस्तों ए के का काम कौन करा है पी, बी का काम कर रहा है एक, तीन का तीन, ए की जहाँ पी, बी की जहाँ आप कहोगे एक नहीं है तो एक तो गुणा में लिख ही सकते हो, और ए की जहाँ पी और बी के जहाँ एक। अगर आप बिल्कुल ध्यान से समझ गए हो तो जहाँ पे ए है दोस्तों वहाँ पे क्या है पी है, और जहाँ पे बी है वहाँ क्या है एक। तो जैसे दोस्तों ए प्लस बी की होल पावर तीन लिख सकते हैं, तो इसको हम ब्रैकेट के अंदर जो मतलब इस करणी के अंदर जो लिखा है दोस्तों उसे हम क्या लिख सकते हैं, पी प्लस एक की होल पावर तीन। और दोस्तों आप अच्छे से जानते हैं इस करणी से ये तीन क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, और इसको और कैसे कैंसिल होते हैं ये घातांक करणी में हमें बेहतर ढंग से पता लगेगा। अब देखो दोस्तों इसका हल करके क्या आया पी प्लस वन। अब अगर यहाँ हम पी का मान निन्यानवे रख देंगे तो निन्यानवे प्लस एक, तो दोस्तों बड़ी आसानी से हम इस सवाल का आंसर बता सकेंगे कि इसका आंसर कितना है दोस्तों सौ। तो दोस्तों ऐसा ही क्वेश्चन किससे बनाया जा सकता है, अगले क्वेश्चन से बनाया जा सकता है, अर्थात ए माइनस बी की होल पावर तीन से भी बनाया जा सकता है। बस कुछ ही स्थानों पर दोस्तों हम क्या लगाना पड़ेगा, माइनस लगाना पड़ेगा, तब भी बन जाएगा। तो चलिए दोस्तों अब हम अगले क्वेश्चन फॉर्मूला पे चलेंगे। तो चलिए दोस्तों अब हम बात करेंगे इनकी। तो दोस्तों जैसे कि हमने ये करा था अभी, है ना, तो उसी के जगह दोस्तों बस कुछ चिन्हों के बदलाव के साथ ऐसी ही चीज़ आपको यहाँ पे भी दी सकती दी जा सकती हैं। और दोस्तों अगर आपको ये बेहतर ढंग से याद रहेंगे तो आप इन चीज़ों की बड़ी ही आसानी से क्या कर लेंगे पहचान। उसके लिए दोस्तों आपको थोड़ी क्या करनी है, प्रैक्टिस कर लेनी है। तो चलिए दोस्तों इसको देखते हैं नौ और दसवें को। तो दोस्तों चलिए नौवें की हम बात करें तो नौवें में क्या लिखा है, ए के तीन प्लस बी के तीन बराबर कितना दोस्तों, ए प्लस बी बराबर A square plus B square और दोस्तों कितना माइनस ए बी। अब इसके अगर मैं क्वेश्चन की बात करूं, अच्छा दोस्तों फॉर्मूले बनाने की बात करूं तो आप इसकी गुणा ए प्लस बी की और इस ब्रैकेट की गुणा कर दो, यही बचेगा दोस्तों। इसको आप करके भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों जैसे कि अगर आपको क्वेश्चन दिया गया कि सात सौ इकतीस गुणा सात सौ इकतीस है ना दोस्तों, गुणा सात सौ इकतीस और प्लस दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आप कर लीजिए दोस्तों sixty nine into sixty nine है ना, ये सिक्सटी नाइन ये करा दोस्तों मैंने, और बटे में दोस्तों देखिए क्या सात सौ इकतीस गुणा सात सौ इकतीस, ठीक है दोस्तों, प्लस है ना ये उनहत्तर गुणा उनहत्तर और दोस्तों माइनस सात सौ इकतीस गुणा दोस्तों उनहत्तर। ऐसी चीज़ अगर आप दोस्तों आपके सामने है तो दोस्तों क्या आपको इसे पूरा ही सोल्व करना पड़ेगा कि इन तीनों की तीन बार, मतलब सात सौ इकतीस की तीन बार गुणा, उनहत्तर की तीन बार गुणा, तब दो बार गुणा इसकी, दो बार गुणा उसकी, दो बार गुणा इन दोनों के नंबरों की, और तब इन्हें जोड़ें, इन्हें दोस्तों जोड़ें और घटावें, तब जाके भाग करें, तब आपका आंसर आएगा। नहीं दोस्तों, अगर ये फॉर्मूला आपको अच्छे से समझते हैं तो बेहतर ढंग से आप इस चीज़ को कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों सात सौ इकतीस की होल पावर कितनी तैयार हो जाएगी, एक, दो और तीन, तो तीन पावर। दोस्तों वहीं ये कितना है, सिक्सटी नाइन की पावर दोस्तों तीन बार गुणा है तो तीन बार। तो दोस्तों ये क्या है, सात सौ इकतीस की पावर दो है, तो दोस्तों ये क्या है, सिक्सटी नाइन की पावर दो है, और दोस्तों ये कितना, सात सौ इकतीस गुणा कितना, उनहत्तर। अब समझ पा रहे हैं दोस्तों कि यहाँ पे ए की तीन प्लस बी की तीन का फॉर्मूला बन सकता है। तो दोस्तों बस उसके लिए आप इस सात सौ इकतीस को क्या मानिए, ए मानिए, उनहत्तर को क्या मानिए दोस्तों, बी मानिए। तब देखिए अगर यहाँ पे आप क्या लिखें, ए लिख दें तो ए की तीन प्लस बी की तीन बटे दोस्तों कितना, यहाँ पे देखिए ए स्क्वायर प्लस दोस्तों कितना बी स्क्वायर, और यहाँ पे दोस्तों कितना ए बी, तो माइनस ए बी। तो दोस्तों बताओ अगर यहाँ पे आप अगर फॉर्मूला लगा देंगे ए की तीन प्लस बी की तीन का, तो फॉर्मूला क्या बनेगा, A plus B A square plus B square minus A B, और बटे में दोस्तों कितना बच्चा है, A square plus B square minus A B. तो इस सिचुएशन में दोस्तों क्या होगा, देखो ये कट जाएगा, और इस तरीके से आपका जो आंसर होगा दोस्तों क्या बचेगा, ए प्लस बी। क्या बचा दोस्तों, केवल ये ए प्लस बी। तो दोस्तों आप हमेशा याद रख सकते हैं कि अगर आपके क्वेश्चन में इस तरीके से ए की तीन प्लस बी की तीन बनना है तो आपका आंसर हमेशा ही क्या बचेगा दोस्तों, है ना, ए प्लस बी बचेगा। आप पूरी चीज़ों को कैलकुलेट मत करिए दोस्तों, सीधे सीधे ऐसा करिए। तो दोस्तों कितना, सात सौ इकतीस प्लस कितना दोस्तों, सिक्सटी नाइन, और इस तरीके से दोस्तों आपका आंसर कितना हो गया, आठ सौ। तो दोस्तों बड़े ही आसान लगेंगे आपको चीज़ें। चलिए दोस्तों एक उदाहरण हम दसवें फॉर्मूले पर भी जरूर देख लेते हैं। तो आइए दोस्तों अब हम सूत्र नंबर दस की यहाँ पे जो लिखा है उसकी बात कर लेते हैं। तो दोस्तों ये भी पहले जैसा ही है, लेकिन कहाँ का फर्क है, यहाँ पे प्लस की जहाँ क्या है दोस्तों, माइनस दिया गया है। तो इसका फॉर्मूला जो है आपका क्या है दोस्तों, A minus B A square plus B square और प्लस कितना दोस्तों, ए बी। तो दोस्तों अगर यहाँ प्लस था तो यहाँ पे माइनस आया था, यहाँ माइनस है तो यहाँ क्या प्लस, अगर यहाँ पे प्लस था तो यहाँ प्लस आ गया, यहाँ माइनस आ गया तो यहाँ माइनस है तो यहाँ माइनस आ गया, यहाँ क्या आ गया दोस्तों, प्लस आ गया। तो दोस्तों अगर इस पे भी हम पहले की ही जैसे अगर क्वेश्चन की हम बात करें क्रिएट करने की, तो दोस्तों हम क्या बना सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैं यहाँ पे आपका लिए क्वेश्चन बनाने का प्रयास करूँ तो आठ सौ इकतीस गुणा आठ सौ इकतीस, गुणा आठ सौ इकतीस दोस्तों, ठीक है। और माइनस दोस्तों कर लेते हैं एक सौ इकतीस गुणा एक सौ इकतीस गुणा एक सौ इकतीस और बटे दोस्तों देखिए आठ सौ इकतीस गुणा आठ सौ इकतीस, ठीक है दोस्तों, प्लस एक सौ इकतीस गुणा एक सौ इकतीस और दोस्तों यहाँ पे कितने आठ सौ इकतीस गुणा एक सौ इकतीस दोस्तों। तो देखिए दोस्तों अगर आप गौर से देखिएगा ये तीन बार गुणा में है, जिसका मतलब क्या है आठ सौ इकतीस की होल पावर तीन। तो दोस्तों वहीं ये क्या है एक सौ इकतीस की होल पावर तीन। तो दोस्तों ये देखिए कितना है, इस कितना हो जाएगा दोस्तों आठ सौ इकतीस का दो बार गुणा में है होल स्क्वायर ऐसे। तो दोस्तों वहीं एक सौ इकतीस का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर। तो दोस्तों आठ सौ इकतीस गुणा एक सौ इकतीस ये हो जाएगा। अब बताओ दोस्तों अगर आप इसे ए कह दें आठ सौ इकतीस को, और दोस्तों वहीं अगर आप एक सौ इकतीस को क्या कहें बी, तो दोस्तों ये फॉर्मूला क्या बनने वाला है ए की तीन माइनस बी की तीन। तो दोस्तों यही यहाँ पे ये A square plus B square plus A B बनेगा। और दोस्तों इसका सूत्र अगर ये आप अप्लाई कर देंगे यहाँ पे तो ए माइनस बी और ये दूसरे ब्रैकेट में A square plus B square plus A B. और दोस्तों नीचे आप क्या देख पा रहे हैं दोस्तों A square plus B square plus A B जैसी सिचुएशन दी है जिससे ये कैंसिल हुआ। और दोस्तों इस तरीके से आपका आंसर क्या बचने वाला है ए माइनस बी। तो दोस्तों आप बड़ी ही आसानी से बता सकेंगे कि भाई 831 जो कि ए का मान माना था आपने और 131 अगर आप घटा दें तो दोस्तों आपका सवाल का आंसर ही क्या आ जाएगा सात सौ आ जाएगा दोस्तों। इस तरीके से दोस्तों कर सकते हैं। तो कहने का मतलब क्या हुआ दोस्तों, अगर आपके क्वेश्चन में ए की तीन माइनस बी की तीन का फॉर्मूला बने तो आपका आंसर क्या आएगा दोस्तों ए माइनस बी। यानी कि दोस्तों अगर ए की तीन प्लस बी की तीन का फॉर्मूला बने तो आंसर क्या बचेगा दोस्तों ए प्लस बी हमेशा। और अगर ए की तीन माइनस बी की तीन का फॉर्मूला बने तो आपका आंसर क्या आ रहा है दोस्तों ए माइनस बी आ रहा है। बस आ, दूसरा ब्रैकेट जो है दोस्तों वो क्या होगा कैंसिल हो जाता है। तो चलिए दोस्तों अपने लास्ट फॉर्मूले पर भी हम चर्चा जरूर कर लेते हैं। तो आइए दोस्तों अपना जो ग्यारहवां सूत्र जो हमने यहाँ पे लिखा था वो देख लेते हैं क्या है। तो दोस्तों हमने लिखा था ए की तीन प्लस बी की तीन प्लस सी की तीन minus three A B C बराबर क्या दोस्तों A plus B plus C. तो दोस्तों दूसरे ब्रैकेट में था A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus कितना दोस्तों सी ए। तो दोस्तों अगर इस सूत्र की हम बात करें तो और इस पर कोई क्वेश्चन बने तो दोस्तों देखिए कैसा बन सकता है। देखिए फॉर एग्जाम्पल दोस्तों मैं क्वेश्चन ले रहा हूँ यहाँ पे फोर फाइव पॉइंट सेवन है ना, पाँच पॉइंट सात गुणा पाँच पॉइंट सात गुणा पाँच पॉइंट सात प्लस दोस्तों तीन पॉइंट आठ गुणा तीन पॉइंट आठ गुणा तीन पॉइंट आठ और दोस्तों प्लस पॉइंट पाँच गुणा पॉइंट पाँच गुणा पॉइंट पाँच, तो दोस्तों माइनस तीन गुणा कितना दोस्तों पाँच पॉइंट सात गुणा तीन पॉइंट आठ गुणा दोस्तों कितना पॉइंट पाँच। तो दोस्तों वही बटे में देखिए कितना दोस्तों पाँच पॉइंट सात गुणा पाँच पॉइंट सात और दोस्तों बी क्या लिख लेते हैं तीन पॉइंट आठ गुणा तीन पॉइंट आठ और दोस्तों सी की यहाँ अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों पॉइंट पाँच गुणा पॉइंट पाँच, तो दोस्तों ए बी क्या हो जाएगा, है ना, पाँच पॉइंट सात गुणा तीन पॉइंट आठ, तो दोस्तों बी सी क्या हो जाएगा तीन पॉइंट आठ गुणा पॉइंट पाँच और दोस्तों सी ए क्या हो जाएगा पॉइंट पाँच गुणा पाँच पॉइंट सात। तो दोस्तों ये वाली स्थिति है। और अगर आप ध्यान से देखें तो दोस्तों ये अगर आप इसे ए कहें, ए कितना भला दोस्तों पाँच पॉइंट सात और दोस्तों बी कितना भला तीन पॉइंट एट और दोस्तों सी कितना पॉइंट पाँच। अब देखिए ए ए ए, ये ए है ना तो ए के तीन दोस्तों, ये क्या है दोस्तों बी बी बी, तो ये कितना दोस्तों बी के तीन और वो क्या दोस्तों सी के तीन। और गौर से देखेंगे तो ये तीन ए बी और ये सी, दोस्तों थ्री ए बी सी। क्या आपको ये बात समझ में आ रही है? इसके अलावा दोस्तों देखिए ये दो बार गुणा है, यहाँ प्लस है, बस दो बार गुणा है, तो ए गुणा है ए स्क्वायर दोस्तों ये दो बार गुणा है, बी गुणा बी बी स्क्वायर और दोस्तों ये दो बार गुणा है C square minus A B minus B C और माइनस कितने दोस्तों सी ए। तो दोस्तों अगर इसका फॉर्मूला अगर हम ऊपर खोल दें तो क्या है formula A plus B plus C और दूसरे दूसरे ब्रैकेट में A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. और दोस्तों बटे में ये ऐसा ही लिख के देते हैं हमेशा कि दूसरा ब्रैकेट कैंसिल हो जाए दोस्तों। अगर आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी दोस्तों, है ना, इस प्रकार के ही क्वेश्चन दोस्तों देंगे हम। यहाँ पे जो एग्जाम्पल ले रहे हैं दोस्तों इस प्रकार के नंबर्स तो दोस्तों हम अपने हिसाब से ले रहे हैं, लेकिन इसी प्रकार के क्वेश्चन हमें अक्सर देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से बचा क्या A plus B plus C. तो दोस्तों जैसे ए की तीन प्लस बी की तीन में दोस्तों ए प्लस बी बचा था, ए की तीन माइनस बी की तीन में माइनस बी बचा था। तो दोस्तों इस वाले फॉर्मूले में ये वाला ब्रैकेट कट के आंसर हमेशा ही क्या बचेगा दोस्तों, A plus B plus C, answer A plus B plus C बचेगा। यानी कि दोस्तों ए कितना था पाँच पॉइंट सात, बी था दोस्तों तीन पॉइंट आठ और ये कितना था दोस्तों पॉइंट पाँच। और अगर आप इन्हें जोड़ देंगे कि पॉइंट पॉइंट पाँच पॉइंट सात, तीन पॉइंट आठ और पॉइंट पाँच को दोस्तों, तो आठ सात पंद्रह पाँच बीस दो दोस्तों, है ना, पाँच और तीन आठ और दो दस। इस तरीके से दोस्तों इनका आंसर कितना है दस। अब सोचिए दोस्तों ये क्वेश्चन देखने में ही हमें कितना बड़ा लग रहा था। तो दोस्तों अगर इस सवाल को अगर हम सोल्व करना पड़ जाए तो दोस्तों मतलब गुणा करें फिर गुणा करें फिर गुणा करें, इस तरीके से करना पड़ जाए तो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड लग सकता है। और इसके अलावा दोस्तों देखिए अभी तो हम विस्तार से चर्चा करें, हर एक पहलू को समझ रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ हम बात को ये भी तो कह रहे हैं कि भाई पिछले सवाल का जैसे क्या बचता है ए प्लस बी, तो पेपर में तो जाके हम सीधे कहेंगे अगर ए की तीन प्लस बी की तीन का फॉर्मूला बनेगा जहाँ पे, तो दोस्तों भाई आंसर क्या बचेगा ए प्लस बी बचेगा, है ना दोस्तों। और अगर ए की तीन माइनस बी की तीन का बनेगा तो दोस्तों आंसर क्या बनने वाला है ए माइनस बी। तो दोस्तों वहीं अगर ए की तीन प्लस बी की तीन प्लस सी की तीन minus three A B C बनेगा तो ये वाला ब्रैकेट कटने की पोजीशन हमेशा बनी रहेगी और आंसर हमेशा ही क्या बचने वाला है दोस्तों A plus B plus C. ऐसी सिचुएशन जरूर बनेगी। इसी में दोस्तों एक और टाइप बन सकता है, उसको भी जरा देख लेते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं।
तो देखिए दोस्तों, इसी में एक और जो टाइप बन सकता है जिसे आप अगले सूत्र के रूप में भी याद रख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे क्या है, अगर कंडीशन दी हो कि यदि a plus B plus C क्या हो जाए जीरो, ये वाली पोजीशन है दोस्तों, a plus B plus C क्या हो जाए दोस्तों आपका जीरो हो जाए, तब दोस्तों क्या होगा बताओ आप। यहाँ क्या है दोस्तों a की तीन, यहाँ क्या है दोस्तों b की तीन, और यहाँ क्या है दोस्तों c की तीन, minus three A B C. तो बताओ दोस्तों अगर आप इसे जीरो रख दो तो ये ब्रैकेट क्या है गुणा में है, तो जीरो गुणा ये सब कुछ क्या हो जाएगा दोस्तों जीरो। तो कहने का मतलब है कि भाई ए की तीन प्लस बी की तीन प्लस सी की तीन का माइनस आंसर क्या होगा दोस्तों थ्री ए बी सी होगा। क्या होगा दोस्तों थ्री ए बी सी। और अगर ऐसा है तो दोस्तों आप बहुत सारे क्वेश्चन इस प्रकार से भी कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों अगर मैं यहाँ पे एक क्वेश्चन लिखूँ कि x minus Y की पावर तीन प्लस y minus Z की पावर तीन प्लस z minus दोस्तों x की पावर तीन बटे दोस्तों यहाँ पे लिख देता हूँ मैं छः x minus y, y minus z और दोस्तों क्या z minus x. तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो सकता है अगर हमारे से कोई पूछ ले तो हम क्या बताएंगे। तो दोस्तों हम कहेंगे भाई ये हमें कुछ कुछ ऐसा लगता है कि ए की तीन प्लस बी की तीन प्लस सी की तीन जैसा। तो अगर मैं इसे ए कहूँ दोस्तों, अगर मैं इसे ए कह दूँ किसे भला x minus Y को क्या कहूँ दोस्तों ए मान लूँ, तो ये क्या बनेगा दोस्तों ए की तीन बनेगा। और अगर इसे वी वाई बी कहूँ दोस्तों वाई माइनस जेड को, तो दोस्तों ये बी की तीन बनेगा। दोस्तों वहीं अगर z minus x को c कह दिया जाए तो यह c की तीन बनेगा। और नीचे दोस्तों छः, ये a मान लिया गया है, ये b और ये क्या दोस्तों c। लेकिन दोस्तों अगर यहाँ पे अगर हमें इसका इस्तेमाल करना है रिजल्ट का, a की तीन प्लस बी की तीन प्लस सी की तीन बराबर कितना तीन ए बी सी, ये तब होगा यदि a plus B plus C का मान क्या आ जाए जीरो। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे एक बार चेक कर लीजिए कि भाई plus x minus x minus y plus y minus z plus z, ये क्या बचेगा जीरो। कब दोस्तों जब आपने a plus B plus C जोड़ दिया है। तो दोस्तों यहाँ से क्या आ गया है a plus B plus C का मान जीरो भी आ गया है, ये दोस्तों जीरो भी आया, और इसके जहाँ ए बी और सी रखने से ए की तीन बी की तीन सी की तीन ऊपर बना, और क्योंकि यहाँ a plus B plus C zero आ गया तो इसके लिए आप रिजल्ट इस्तेमाल करेंगे ए की तीन प्लस बी की तीन प्लस सी की तीन का कितना भला दोस्तों थ्री ए बी सी, और ब्रैकेट में क्या है दोस्तों छः ए बी सी। अब बताओ ए बी सी से ए बी सी गया, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, और इस प्रकार से इस ऐसे सवाल का आंसर क्या आ गया दोस्तों बड़ी आसानी से एक बटे दो आप क्या करें दोस्तों प्राप्त किए। चलिए दोस्तों एक और एग्जाम्पल हम यहाँ पे बात करते हैं। जैसे हमारे पास एक सवाल हो दोस्तों, ए स्क्वायर बटे बी सी प्लस बी स्क्वायर बटे ए सी और प्लस सी स्क्वायर बटे दोस्तों कितना ए बी का मान ज्ञात करिए, का मान निकाले हैं दोस्तों, निकालिए। यदि अगर हमें ये कह दें कि a plus B plus C का मान क्या हो दोस्तों, जीरो। यदि a plus B plus C का मान क्या हो दोस्तों, जीरो, तो इसका मान निकालें। तो दोस्तों जैसे इन्होंने जीरो हमें बता ही दिया है, तब अगर हम यहाँ पे एलसीएम लें तो बताओ दोस्तों क्या आ गया, ए बी सी एलसीएम आ जाएगा, है ना, आता है लेना, सारी चीज़ें एक एक बार लिख दी। अब बी सी से अगर बी सी कैंसिल करें तो यहाँ ए बचेगा और ए की गुणा अगर ए की स्क्वायर में करें तो दोस्तों ए की तीन बनेगा। वहीं दोस्तों ए और सी कैंसिल करने पे यहाँ बी बचेगा और बी की स्क्वायर में गुणा करने से बी की बी की थ्री बनेगा। और दोस्तों ए बी कैंसिल करके यहाँ सी बचेगा और सी स्क्वायर में सी की गुणा करके सी की तीन। और दोस्तों इसकी जगह आप लिख सकेंगे क्या, थ्री ए बी सी। क्यों? क्योंकि पहले ही दे दिया यदि A B plus A plus B plus C क्या हो, जीरो। और अगर आप यहाँ पे थ्री ए बी सी लिख दें दोस्तों इस तरीके से, और बटे में क्या दोस्तों ए बी सी, और ए बी सी से ए बी सी कैंसिल होकर कितना दोस्तों थ्री। तो देखिए दोस्तों ये थे कुछ बीजगणितीय सूत्र जिनका बहुत ज़्यादा यूज होगा इन शुरुआत के लेसन्स में, जो कि हम यहाँ पे बुक पढ़ रहे हैं दोस्तों R S Agarwal math में, और इनसे रिलेटेड क्वेश्चन दोस्तों जरूर देखने को मिल जाता है हमारे एग्जाम में। तो उम्मीद करता हूँ जो भी चीज़ें हमने यहाँ पे दोस्तों आपको समझाने का प्रयास किया दोस्तों, अपने स्तर पर हमने जितने भी क्वेश्चन हमें आसपास लगे कि डायरेक्टली जो पूछा जाता है वो आपको यहाँ पर ज़रूर बताया गया। इसके अलावा दोस्तों जब हम इसे बुक्स में करेंगे, मतलब एक्सरसाइज में कर रहे होंगे, इनकी डायरेक्ट जो क्वेश्चन आ रहे होंगे उन पे इन्हें अप्लाई कर रहे होंगे दोस्तों, जब आप इन्हें एक दो बार देख चुके होंगे इस वीडियो को और फिर से दोस्तों जब हम इन्हें एक्सरसाइज में करेंगे तो ये और बेहतर ढंग से आपको चीज़ें जरूर समझ में आएगी। तो दोस्तों अगर आपको चीज़ें पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें दोस्तों, ठीक है, कमेंट करके बताएं आपको चीज़ें कैसे लगते हैं। इसके अलावा वीडियो को शेयर करना दोस्तों बिल्कुल ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों इन फॉर्मूलों की जानकारी जो आपको बताई गई है ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक पहुँचाएँ, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को दोस्तों इसका क्या मिल सके, लाभ मिल सके। तो दोस्तों आज इतना ही रखेंगे। जय हिंद दोस्तों।